वालेकुम, मेरा नाम सैफुल है, मैं वेस्ट बंगाल डिस्ट्रिक्ट मालदा से बोल रहा हूँ। मेरा सवाल है, मैं अगर किसी को बीस हज़ार रुपया उधार देता हूँ और उससे मैं सौ रुपया महीना में प्रॉफिट ले रहा हूँ और जो बीस हज़ार रुपया उसको मैं उधार दूँगा वो मुझे जब चाहे लौटा सकता है, कोई फिक्स टाइम नहीं रहेगा। तो ये लेना जो मैं सौ रुपया महीना में लूँगा ये सूद में आएगा क्या?
ये हमारे एक भाई साहब का सवाल है, इनका कहना है कि मैं किसी को बीस हज़ार रुपये दे रहा हूँ और वो जब चाहे मुझे लौटा सकता है और जब तक बीस हज़ार रुपये मेरे उसके पास रहेंगे वो सौ रुपये मंथली मुझको देता रहेगा, तो क्या ये Sood होगा कि नहीं? तो देखिए, इसके Sood होने में तो ज़र्रा बराबर भी शक और शुबा नहीं होना चाहिए, ये तो बिल्कुल ही ओपन और वाज़ेह Sood है। और Sood के बारे में अगर बुनियादी मालूमात भी किसी के पास हो तो इसमें शक नहीं करेगा कि ये Sood है, क्योंकि वाज़ेह तौर पर आप किसी को कर्ज़ दे रहे हैं, क्योंकि आप ख़ुद ये कह रहे हैं कि ये जब चाहे लौटा सकता है, यानी आपके जहन में ये कि बीस हज़ार इसको लौटाना है और फिर आप कह रहे हैं कि हर मंथ वो सौ रुपया देगा, तो इसी का नाम Sood है। Sood की जो डेफिनेशन है वो समझना बहुत ज़रूरी है कि Sood कहते किसको हैं। तो देखिए, Sood की जो तारीफ़ है वो ये कि कुल्लु कर्ज़िन जर्र मनफ़अतन फ़हुव रिबा, कि हर वो कर्ज़ जो आपको नफ़ा दिलाए वो Sood है। तो आपने किसी के पास भी बतौर कर्ज़ कोई चीज़ रखी, पैसा रखा, अब उस पर आप नफ़ा ले रहे हैं, पैसे की शक्ल में किसी तरह भी नफ़ा ले रहे हैं, तो ये Sood है। तो यहाँ वाज़ेह तौर पर आप कह रहे हैं कि बीस हज़ार रुपया दिया है आपने और वो सौ रुपये आपको मंथली दे रहा है, तो ये Sood है, इसमें ज़रा बराबर भी शक नहीं। इन्वेस्ट की बात तब आती जब बीस हज़ार रुपया किसी को आप दे देते, वो कारोबार में लगा लिया और उसके साथ आपका ये मुआहिदा होता कि अगर ये बीस हज़ार डूब गया तो तुम्हें मुझे कुछ नहीं देना है। मसलन उसने बीस हज़ार रुपये का कोई सामान लाया, दुकान में रखा था, दुकान में आग लग गई, जल गया, ख़त्म हो गया, तो अब वो आपको कुछ भी लौटाने का ज़िम्मेदार नहीं है, यानी उसने आपसे कोई कर्ज़ नहीं लिया है कि लौटाए, आपने उसने दोनों ने मिलके इन्वेस्ट किया था, चलो जल गया, ख़त्म हो गया, अब आप सब्र कीजिए। तो अगर आप इस एग्रीमेंट के साथ किसी को पैसा देते हैं कि ये पैसा लो तिजारत में लगाओ, अगर डूब गया, गुम हो गया, ज़ाय हो गया, तुम्हारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। अगर डूब गया तो समझो हम दोनों का नुकसान होगा और हम इसको बर्दाश्त करेंगे। अब अगर इस मुआहदे पे आप लगाते हैं, उसके बाद जो नफ़ा आ रहा है तो वो आपस में बांटते हैं, तो ये चीज़ Sood नहीं होगी कि आप नुकसान में भी शरीक हैं और नफ़ा में भी शरीक हैं। और याद रहे कि जब नुकसान नफ़ा की बात करेंगे तो ना नुकसान को आप तय कर सकते हैं, ना नफ़ा को तय कर सकते हैं। नुकसान कुछ भी हो सकता है, पूरा पैसा भी ज़ाया हो सकता है और हो सकता है कि आपको कुछ ना मिले, और नफ़ा होगा तो उसकी भी कोई हद नहीं, कोई ज़रूरी नहीं कि सौ रुपया नफ़ा हो, पचास रुपया भी हो सकता है, दस रुपया भी हो सकता है, दो सौ भी हो सकता है। तो आप तिजारत के लिए किसी को पैसे ही दीजिए और नफ़ा और नुकसान में शरीक हो जाइए और नफ़ा नुकसान की हदबंदी मत कीजिए, उसको मुस्तकबिल पर छोड़ दीजिए, कैसे क्या होता है, तो ये चीज़ सही होगी। लेकिन ये कि आपने बीस हज़ार रुपया दिया है उसको वापस भी लेना है।
और मंथली सौ रुपये लेना है, तो ये वाज़ेह तौर पर सूद है, इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।